जितने लंबे मेरे ताया जी के लड़के हैं उतना लंबा मैं नहीं हो पाया। जितने मेरे शोल्डर ज़्यादा वाइड हो सकते थे उतने मेरे नहीं हो पाए। मेरी वॉइस काफ़ी डीपर हो सकती थी बट नहीं हो पाई। एंड मैं नहीं चाहता कि ऐसा कुछ भी आप में से एक के साथ भी हो। तो अगर आप टीनेज में हो या आपको कोई कजिन टीनेज में है, उसको ये वीडियो भेजो या फिर अपने ऊपर इसको इस्तेमाल करो, क्योंकि this video will completely change your life. क्योंकि ये जो ट्रांजिशन पीरियड है ना प्यूबर्टी का, ये मेक या ब्रेक कर सकता है आपकी फिजिकल अट्रैक्टिवनेस को। अब मैंने कहा कि मैं बहुत कुछ नहीं हो पाया, वेल do you know क्यों? One of the biggest reason है, मैं अपने टीनेज में कर रहा था वाटर फास्टिंग, स्पेशली अपनी प्यूबर्टी के समय पर। जिस समय मेरी प्यूबर्टी के वो थ्री मंथ चले हुए थे, मैं उन्हीं थ्री मंथ में कर रहा था water fasting. What is water fasting? Water fasting एक ऐसा तरह का व्रत होता है जिसमें आप सिर्फ पानी पीते हो। एंड मैंने वो अराउंड बारह पंद्रह दिनों के लिए कर दिया था। यस, सुनने में आपको लग रहा होगा क्या फेंक रहा है, बट इट इज़ पॉसिबल. अगर कोई भी करना चाहे तो आप इजीली कर सकते हो, आपको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी एज लॉन्ग एज आपके ऊपर फैट है। मेरे ऊपर फैट थी एंड मैंने उसे जल्दी लूज़ करने के लिए वाटर फास्ट कर दिया, जो कि मेरे लिए एक परसेंट भी पॉजिटिव इफेक्ट लेकर नहीं आया। मैं पतला ज़रूर हो गया बट एकदम से दोबारा मोटा हो गया। एंड मेरा क्या क्या रुक गया बढ़ने से आप समझ नहीं सकते हो। एंड इसलिए तो मैं कहता हूँ, मैं ही नहीं इवन आप लोग भी हो तो चुद टैग ही ना।
ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਮੈਂ ਜੋਕਰ ਜਿਹਾ ਬਣਿਆ ਰਿਹਾ।
So what should you do अगर आप अभी प्यूबर्टी में हो या प्यूबर्टी आने वाली है? मैं आपको बताऊंगा सिर्फ पांच ऐसे रूल्स जो कि आपको कुछ भी हो जाए फॉलो करने हैं। एंड ट्रस्ट मी, आप मुझे आज से दस साल बाद, पाँच साल बाद दुआओं में याद करोगे और थैंक यू बोलोगे कि भाई उस दिन वो वीडियो देख ली थी एक मंकी मैन की जो कि पर्वतों में बैठा होता था और हमें समझाता था। फर्स्ट रूल है calorie surplus. So what is calorie surplus? Her body को एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ फूड चाहिए होता है। जिस तरह आपके फ़ोन की बैटरी होती है ना, तीन हज़ार एम एच हो सकती है, चार हो सकती है, पाँच हो सकती है, टैबलेट है तो बीस तक हो सकती है। बट अगर बीस हज़ार चार्ज करोगे तो क्या होगा, चार्ज ही नहीं होगा या बैटरी फट जाएगी अगर ज़बरदस्ती कोशिश की। इंसान के साथ ऐसा नहीं होता। इंसान को अगर ओवर चार्ज करोगे आप तो इंसान जो है वो बैटरी फाड़ने की जगह अपना साइज़ ही बढ़ा लेता है। और अगर आप इंसान को कम चार्ज करोगे, मतलब कम खाना दोगे, तो वो अपनी बैटरी का साइज़ ही कम कर लेता है। ये सिंपल लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है। इसके ऊपर मैंने डिटेल में ही बात की है, आप यहाँ कहीं टैप करके देख सकते हो। बट सिंपल वर्ड्स में मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि प्यूबर्टी के समय में ईट मोर फूड। अब मोर फूड का मतलब ये नहीं है आप बर्गर, छोले ये सब खाना शुरू कर दो। मोर फूड का बेसिकली मतलब ये है कि आपको गुड क्वालिटी का फूड ज़्यादा खाना है। एंड यहीं पर मैं रिकमेंड करूँगा कि आप नॉनवेज खाएँ। अब देखो, मैं तो मॉरल रीजंस की वजह से कभी भी नॉनवेज नहीं खाऊंगा। मेरे को बचपन से ही ब्रेन वॉश कर दिया गया है कि मीट खाने वाले दुनिया के सबसे बड़े पापी होते हैं, तो मेरी चाह कर भी आत्मा जो है मानती नहीं नॉनवेज खाने के लिए। अंडे ज़रूर खा लेता हूँ मैं, बट नॉनवेज मैं बिल्कुल नहीं खा पाता हूँ। I wish मैंने खाया होता। या अगर नॉनवेज नहीं खाना है फॉर एग्जाम्पल मान लो, तो आप दूध, दही, लस्सी, पनीर ये ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम करो। बेसिकली मैं एक रूल सबके लिए प्रमोट करता हूँ कि think of yourself as a Punjabi. और पंजाबियों का मजाक बनाया जाता है लस्सी बोल के, बट अगर पूरा इंडिया लस्सी की एक्सेस क्वांटिटी को कंज्यूम कर लेना तो हमारी एवरेज हाइट इंक्रीज हो जाए, जो आज चाइना से भी घट चुकी है। हमारे भी ज़्यादा गोल्ड मेडल्स आ जाएं। एंड कभी आप लोगों ने सोचा कि मैक्सिमम एथलेटिक्स में जो गोल्ड मेडल हैं वो हरियाणा और पंजाब के एरिया से ही क्यों आते हैं? द आंसर इज़ लस्सी, जिसको most of the India troll करता है और दूसरी तरफ गुटखा गटका खाता है। So we need to make sure कि हम लोग अपनी डाइट में प्रोटीन की मात्रा को इंक्रीज़ करें या एट द सेम टाइम अपनी कैलोरीज को भी इंक्रीज़ करें। सिर्फ अगर आप प्रोटीन प्रोटीन को बढ़ाओगे तो उससे भी फ़र्क पड़ेगा, बट इतना नहीं, साथ में आपको कैलोरीज भी बढ़ानी है।
एंड इसीलिए फ़ैट सोर्सेज बेस्ट रहते हैं, जैसे कि घी हो गया, जैसे कि मक्खन हो गया, जैसे कि दूध हो गया, दूध में फ़ैट होती है, दही हो गया, उसमें फ़ैट होती है, क्योंकि ये आपको बल्क में खूब सारी कैलोरीज देते हैं और इनमें प्रोटीन तो होती है, घी में नहीं होती, बटर में नहीं होती, बट दूध दही में होती है। तो सिंपल रूल ऑफ थंब है कि आप अपनी प्यूबर्टी में अपनी कैलोरीज को इंक्रीज़ कर दो कम से कम दस परसेंट से। मान लो अगर तीन हज़ार कैलोरी खाते हो तो ट्राई करो आप thirty one hundred, thirty five hundred के आसपास खाओ। एंड साथ में आप मेक श्योर करो कि आप अपनी फैट्स एंड प्रोटीन्स को इंक्रीज़ करो उन कैलोरीज को हिट करने के लिए। बस कार्बोहाइड्रेट मत पेलते रहो। और कार्बोहाइड्रेट पेलने को मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने एक और गलती की थी अपने टीनेज ईयर्स में कि बल्किंग के समय पर मैंने खाना शुरू कर दिए थे दिन के नौ परोठे, क्योंकि वो चीपेस्ट सोर्स था ज़्यादा कैलोरीज़ का। परोठों में बहुत कैलोरी होती है क्योंकि सूखा आटा ही है बेसिकली वो, उसमें और कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा तल दिया होता है तो आटा सस्ता होता है। तो मैं सिर्फ पैसे बचाने के चक्कर में आटा ही खाता रहता था। दिन के नौ नौ परोठे मैंने खाए हैं इस होप में कि मेरा मांस बढ़ेगा, मसल बढ़ेगा। मसल तो बिल्कुल नहीं बढ़ा, मोटा ज़रूर हो गया क्योंकि कार्बोहाइड्रेट से मसल नहीं चढ़ता है। तो उसके बजाय आप कोशिश करो आप अपनी फ़ैट को और आप अपनी प्रोटीन को इंक्रीज़ करो एंड ट्रस्ट मी मैजिक होगा बहुत तगड़ा आपकी प्यूबर्टी के ईयर्स में। आपकी हाइट बढ़ेगी, आपका स्केलेटन बढ़ेगा, आपका स्कल बढ़ेगा, बेसिकली आप ज़्यादा अट्रैक्टिव भी होगे और ज़्यादा बिगर भी होगे। एंड इवन लड़की अगर कोई वीडियो देख रही है उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसको कभी पीसीओडी नहीं होगा, उसको हार्मोन्स की दिक्कतें नहीं होंगी, उनको जो पीरियड साइकिल वगैरह उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि मोस्ट ऑफ द लड़की आज के टाइम पर अच्छा खाना नहीं खा रही। इवन लड़के भी स्कूल वगैरह में नूडल्स ले जाते हैं अपने लंच बॉक्स में पैक करके, वो जो येलो कलर की होती है दो मिनट में बनती है, एंड उसी के सहारे जीवित रहते हैं। शाम को दो पैकेट वाले वो खा लेते हैं जो मिर्ची वाले होते हैं, एंड इसी के सहारे वो जीवित रहते हैं। ऐसा मत करो, आप अपनी प्यूबर्टी को डिस्ट्रॉय कर रहे हो। सेकंड रूल जो कि आपको अपने टीनेज में फॉलो करना है वो है वर्कआउट। ये पता नहीं इंडिया में इतनी मिथ क्यों फैली हुई है कि अगर आप जिम करोगे तो आपका जो है हाइट छोटी रह जाएगी या आप जल्दी मर्द बन जाओगे। This is all stupidity, there is no single evidence of this ever happening कि जिम करने से हाइट रुकेगी। हो क्या सकता है कि आप अगर जिम करोगे और ढंग का खाना नहीं खाओगे तो बॉडी पे आएगा लोड और बॉडी को मिलेगा कम खाना, तो बॉडी अपना साइज़ घटा लेगी। ऐसा सोच लो आप मकान बना रहे हो पर लेकिन मजदूर बुला रहे हो, सब कर रहे हो, पर उनको ब्रिक्स नहीं दे रहे, सीमेंट नहीं दे रहे, तो मजदूर क्या करेंगे, टाइम वेस्ट करेंगे। सेम वे वर्कआउट आपके लिए टाइम वेस्ट हो सकता है या आपकी बॉडी पर इतना लोड ला सकता है कि आपकी हाइट रुक जाए, जो कि मोस्ट ऑफ द केसेस में आपके साथ नहीं होगा अनलेस आप बहुत ही गरीब फैमिली से हो, इतनी गरीब से हो कि दो रोटी भी दस लोगों में बंटती है। अगर उस केस में हो तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये वीडियो नहीं देखोगे, एंड सेकंड अगर देख रहे हो तो है ना थोड़ा दिमाग इस्तेमाल करो, पैसे कमाओ जाकर। पर एवरेज निन्यानवे परसेंट मिडिल क्लास बच्चे के लिए इतना कम खाना तो घर पे नहीं होगा कि वो जिम करके अपनी हाइट ही रोक ले। और जिम ज़रूरी नहीं है, basically all you have to do is you have to do strength training. अब स्ट्रेंथ ट्रेनिंग का कुछ एग्जांपल ये हो सकता है, कुछ ये हो सकता है, ये सारी एक ही चीज़ें हैं, बस करने का तरीका डिफरेंट है। घर पे अलग वे में होती है, जिम में अलग वे में होती है। बट जिम में इसलिए रिकमेंड कर रहा हूँ, आप अपने सोशल स्किल्स को भी साथ में डेवलप कर सकते हो, फ्रेंडशिप्स बिल्ड कर सकते हो, थोड़ा मैस्कुलिन फील कर सकते हो, लोगों के पास बैठ सकते हो। और अगर घर पे टॉक्सिसिटी है, मान लो पेरेंट्स टॉक्सिक हैं, परेशान करते हैं कि क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, पढ़ाई कर, उस केस में भी जिम आपके लिए एक अच्छा एस्केप हो सकता है अपने इमोशंस को चैनल करने का, और एक वे में मेडिटेशन का रूप भी होता है। इसलिए मैं हर बच्चे को जिम रिकमेंड करता हूँ क्योंकि वो आप में एक डिसिप्लिन, स्ट्रेंथ एंड इन चीज़ों को डेवलप करने में हेल्प करता है। बट याद रखें, फिर से बता रहा हूँ, अपनी फर्स्ट पॉइंट को ना भूलें जो कि था कि कैलोरीज को ज़्यादा खाना है और प्रोटीन को भी ज़्यादा खाना है। नंबर थर्ड रूल जो कि आपको प्यूबर्टी में अपने फोकस करना ही करना है वो है स्लीप।
अब ना यहाँ पर मैं एक पहले चीज़ बता देता हूँ, काफ़ी सारे बच्चे मेरे को ना ये बोलते हैं कि भाई आपने मेरे को आठ घंटे की स्लीप रिकमेंड की, दस की की, बट मैं तो पढ़ाई करता हूँ, मैं क्या करूँ? वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। मैंने बहुत कुछ इस वीडियो में रिकमेंड किया और अभी आगे भी करूँगा। आपसे जितना होता है आप वो करें। अगर मैं ये कह रहा हूँ कि ताज़ी हवा लें पहाड़ों पर आकर और आपके घर पहाड़ नहीं है तो आप मेरे पे क्यों गुस्सा कर रहे हो? क्या खिसके हुए दिमाग से? मेंटल में इशू है कुछ? आप अपना दिमाग लगाओ ना, अगर पहाड़ नहीं है तो कुछ और जुगाड़ ढूंढो। मेरा काम है राइट information देना, उसको अप्लाई कितना कर सकते हो, समझ कितना सकते हो, उसको अपने हिसाब से आप एडजस्ट किस तरह कर सकते हो, वो तो कॉमन सेंस है ना। पर मेरे स्कूल में एक बोर्ड लगा था, आज भी याद आता है, common sense is not so common. And कभी कभी ये कमेंट्स पढ़कर मेरे दिमाग में भी ये चीज़ की रियलाइजेशन हिट होती है कि वो बोर्ड बिल्कुल सही था। क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे आज भी इस वीडियो के नीचे आप जाओगे तो कमेंट किया होगा कि साले आठ घंटे की स्लीप बोल रहा है, मैं कहाँ से करूँ? अरे मेरे को क्यों गाली दे रहे हो बेवकूफ़ों, ये साइंटिफिकली प्रूवन चीज़ बोल रहा हूँ, तुमसे जो हो सकता है वो करो, अपनी औकात के हिसाब से अपनी चद्दर खरीदो और उसमें पैर फंसारो, ये तो कॉमन सेंस है ना, आपको जितना हो सकता है उतना करें। तो इसीलिए आपको स्लीप के लिए कोशिश करनी चाहिए दस घंटे। मैंने कहा कोशिश, ज़बरदस्ती नहीं है। अगर कुछ कर सकते हो तो वो है पेरेंट्स से बात, कुछ कर सकते हो तो अपना स्लीप मैनेजमेंट, कुछ कर सकते हो तो टाइम मैनेजमेंट, ये चीज़ें आप करो। पर किसी भी तरह ज़्यादा सो, क्योंकि जितना ज़्यादा सोओगे उतना ही बेटर है, क्योंकि ग्रोथ हार्मोन रिलीज होगा, both for girls and both for man. तो जितना हो सकता है आप उतनी कोशिश करो कि आप ज़्यादा सो। टीनेज में आपकी बॉडी बिल्ड हो रही है, उसको रिकवरी ज़्यादा चाहिए, उसको ग्रोथ हार्मोन ज़्यादा चाहिए। अच्छा सोओगे तो अच्छा ग्रो करोगे, और अगर अच्छा नहीं सोओगे तो पहला दूसरा पॉइंट कितना भी कर लो, थर्ड पॉइंट के बिना कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि स्लीप में ही जाकर आपकी रिकवरी होगी। जितना भी आपने फर्स्ट सेकंड पॉइंट में किया उसका मेन बेनिफिट, जितना वो मिश्रण बनेगा ना, घोल बनेगा, वो स्लीप में ही बनेगा। You need to make sure कि आप कम से कम आठ, ज़्यादा से ज़्यादा दस बारह घंटे सो रहे हो। यस, बारह घंटे मैंने बोला सबके लिए इम्पॉसिबल है, बट अगर आप एम फॉर द स्टार्स करोगे तभी तो बादलों तक पहुँच पाओगे ना। सेम वे बारह बोला तभी आप आठ सो पाओगे, आठ बोलूँगा तो आप छः में सोचोगे दो घंटे तो कम है, इसलिए मैं ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ। अब स्लीप के लिए मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ। काफ़ी सारे बच्चे क्या गलती करते हैं कि वो सोचते हैं कि मैंने कहा है आठ घंटे, विच मीन्स आठ घंटे बिस्तर पर बिताने हैं। दैट इज़ रॉन्ग. आपको आठ घंटे बिस्तर पर नहीं बिताने हैं, आपको आठ घंटे स्लीप में बिताने हैं। अगर आप बेड पे सोते हो तो थर्टी मिनट्स तो नींद पड़ने में आपको लगते होंगे, और थर्टी मिनट्स पहले आपको मम्मी उठाने लग पड़ती होगी, तो आपके पास कुल मिलाकर सात घंटे की नींद हुई। एंड ये भी मैंने लिबरल होके बोला है, सात घंटे भी नहीं सोते होगे आप, आठ का सोचते होगे तो छः सोते होगे और छः में से पाँच ही नींद पड़ती होगी। इसीलिए आपको बेड टाइम इंक्रीज़ करना है ताकि स्लीप टाइम इंक्रीज़ हो अपने आप। I don't know आप में से कोई भी इतनी ज़्यादा मेंटल कैपेसिटी रखता होगा और इतना ज़्यादा अपनी बॉडी को कंट्रोल कर पाता होगा कि डोरेमोन के नोबिता की तरह लेटता ही सो जाए। ये तो मैंने कभी नहीं देखा कि एक टीनेजर कर पाए, उसका ध्यान इतना भटका रहता है। तो उस केस में आपको ज़्यादा टाइम बिस्तर पर बिताना है ताकि आपको नींद भी ज़्यादा आए, समझ रहे हो? अपने हिसाब से लेकर चलो, बट रूल ये है कि आठ घंटे स्लीप होनी चाहिए, लेटना नहीं, लाइंग ऑन द बेड नहीं, स्लीप। नंबर फोर्थ रूल है, you need to make sure कि आप अपनी बॉडी का कार्डियो करते रहो। Cardio one of the best चीज़ हो सकती है एक ह्यूमन बीइंग के लिए। डू you know आज मेरे पास इतना प्यारा सेटअप है, मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं और अपना सेटअप बेटर कर सकूँ, you know professional lightning पता नहीं क्या क्या लगा लूँ, बट स्टिल मैं बाहर आता हूँ। पता है क्यों? क्योंकि this makes me human. अगर आप सम निकालोगे ना ह्यूमैनिटी का कि ह्यूमैनिटी की बिगेस्ट यूनिक सेलिंग पॉइंट क्या है, वो है ये पसीना पड़ना एंड वॉक कर पाना। अगर हम वॉक नहीं कर पाते और हमें पसीना नहीं पड़ता तो आज हम इतना एवोल्यूशन वाइज इम्प्रूव नहीं होते, हम चाँद तक नहीं पहुंच पाते। पता है क्यों? क्योंकि हमको जो चीज़ सेपरेट करती है बाकी जानवरों से वो यही है कि हमें पसीना पड़ता है और हम थकते नहीं, हम कितने भी लंबे लंबे डिस्टेंस तक जॉग कर सकते हैं या वॉक कर सकते हैं, जिससे होता क्या है कि बाकी सारे जानवरों को पसीना नहीं पड़ता, उनकी बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है एंड वो एग्जॉस्ट होकर पहले ही मर जाते थे, जिस वजह से हम लोग फीड हो पाते थे, हम लोग एक कम्युनिटी को बिल्ड कर पाते थे और हम लोग लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलर भी बन पाते थे। हम लोग अफ्रीका से इंडिया, इंडिया से यूरोप एंड पूरी दुनिया में पहुंच चुके हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि हम लोग at the end of the day एक स्पेशल प्रिविलेज के साथ पैदा हुए थे। हमारी स्पीशीज़ की खासियत है कि हम लंबा चल सकते हैं और पसीना बहा सकते हैं। अगर आपने ये चीज़ करना बंद कर दी तो आपने इंसान बनना ही बंद कर दिया, जो कि मोस्ट ऑफ द केसेस में इंसानों के साथ हो चुका है। आज मैं अगर यहाँ से अपनी सड़क देखता हूँ या इस पहाड़ को देखता हूँ, I barely see any humans. क्यों पता है? क्योंकि लोगों ने बाहर निकलना बंद कर दिया है। एक समय था बच्चे नहीं निकलते थे, ठीक है, बच्चे मोबाइल चलाते हैं, कंप्यूटर पे गेम खेलते हैं या फिर ग्राउंड में चले जाते हैं, पर बूढ़े बाहर होते थे। आज बूढ़े भी गायब होते जा रहे हैं। पता है क्यों? क्योंकि उनको भी मौज ऐप, फेसबुक ऐप, ये सब मिल चुके हैं और वहाँ पर पूरा दिन स्क्रॉल करते हैं। और जो मम्मियाँ हैं उनको सास बहू के सीरियल मिल चुके हैं। सो ऐसा हिस्ट्री में इंसानों के साथ कभी भी नहीं हुआ हो कि इंसान इतने ज़्यादा एक जगह पर बैठते थे। आगे जाकर फ्यूचर में आपके साथ पता नहीं क्या होगा, आप कौन सी जॉब में चले जाओगे जहाँ पर बैठे रहना है, किस बेंच पे बैठना है, बिना धूप के बैठना है। अभी कोशिश करो कि आप ताज़ी हवा में बाहर निकलो, डेली थर्टी मिनट, फोर्टी मिनट या टेन थाउजेंड स्टेप्स की वॉकिंग करो। ये देखो वॉच पहनी है, इस तरह से वॉच लेकर निकलो, घर के बाहर जाओ और वॉक करो, अच्छी ब्रीदिंग को लो, ये जो पसीना है इसको बहाओ, ये आपको इंसान बनाता है। जिस दिन आपने अपनी स्पीशीज़ का हाथ छोड़ दिया उसी दिन आप डिप्रेस्ड होना शुरू हो जाओगे। तो मैं बता रहा था ना मैं बाहर क्यों आता हूँ, यही बिगेस्ट रीज़न है। मैं डिप्रेस्ड नहीं होता हूँ, मैं खुश रहता हूँ। जब मैं बाहर आके वीडियो बनाता हूँ I feel hopeful, I feel cheerful, but जब मैं कमरे में रहता हूँ मैं खुश नहीं होता हूँ। इसीलिए मैंने अपने काम को और अपने फेवरेट हॉबी को मिक्स कर दिया है। मेरी फेवरेट हॉबी है बाहर निकलना एंड बस सनसेट होता हुआ देखना, हरा हरा घास देखना, ये कॉन्ट्रास्ट, ये सैचुरेशन देखना। और मैंने अपने काम को भी इसके साथ अलाइन कर लिया है। मैं भी खुश, मेरा काम भी खुश। आप भी कुछ इस तरह से करो। अगर आपका काम इस तरह का नहीं है मेरे जैसा तो मेक श्योर आप सिर्फ वॉक डेली करो बाहर जाकर। इस चीज़ को अपने दिमाग में ड्रिल करके घुसा दो that you need to walk. Cardio करोगे दिल अच्छा रहेगा और आप इंसान रहोगे। मैं आपको वर्ड्स से समझा नहीं सकता हूँ कि वॉकिंग करने से कितना ज़्यादा मेरी लाइफ चेंज हुई है। मैं आज एक डिफरेंट इंसान सिर्फ वॉकिंग करने की वजह से हूँ। इतना इम्पैक्ट मेरे लिए वॉकिंग लेकर आई है। अगर मैं वॉक नहीं करता मोस्ट प्रोबेबली मैं एक फ़ैट आदमी होता। सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि वॉकिंग से मैं पतला रहता हूँ obviously, but at the same time walking ने मेरे को लाइफ में मूव होने के लिए हमेशा मोमेंटम दिया है। मेरे को हमेशा एक चीज़ का एहसास दिलाया कि मंजिल कितनी भी दूर हो, अगर आप छोटे छोटे कदम रख रहे हो आप पहुंच जाओगे। ये एक मेटाफोरिकल कंसेप्ट की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ। अगर आप वॉक करोगे आप तभी इस चीज़ का एहसास समझ पाओगे कि मैं वॉकिंग को इतना पावरफुल क्यों मानता हूँ। इसीलिए डेली वॉक करो, कुछ भी हो जाए। फिजिकल बेनिफिट तो गारंटीड मिलेंगे but mental benefit insane level पर मिलते हैं। एंड लास्ट पॉइंट है, अपनी सेहत का ध्यान रखो। और सेहत का ध्यान से मेरा ये मतलब नहीं है कि बीमारी मत लगने दो। सेहत से मेरा मतलब है आउटर अपेयरेंस का, क्योंकि प्यूबर्टी में एक ऐसा टाइम पीरियड होता है जो कि चेक पॉइंट की तरह काम करता है। प्यूबर्टी में अगर आपने मोटे होकर बिताई मतलब एब्सोल्यूट ओबीस तो आप हाई चांस है जीवन भर के लिए ओबीस रहोगे। प्यूबर्टी अगर आपने गंदी स्किन के साथ बिताई, गंदी मतलब कुछ इस तरह की तो हाई चांस है आपकी स्किन हमेशा ही गंदी रह जाए। अगर प्यूबर्टी आपने एक्सट्रीमली स्किनी फ्रेल इतना पतला बिताई तो हाई चांस है कि आप ज़िंदगी भर पतले रह जाओगे। एंड ये मैंने ऑलमोस्ट सब बंदों के साथ देखा है, क्योंकि बॉडी फिर एक तरह से फिक्स स्टेट पे आ जाती है। तो मेक श्योर करो आप अपनी प्यूबर्टी के समय में फिजिकली फिट रहो। आपका पेट आपकी छाती के बाहर ना हो आपकी स्किन में बस बेरली थोड़े बहुत पिंपल हों जो कि प्यूबर्टी में होते ही होते हैं, उनके लिए आप कुछ नहीं कर सकते। एंड आपकी फिजिकल स्ट्रेंथ इतनी तो हो कि कम से कम आप दोनों हाथों से अपने घर की पानी की भरी हुई बाल्टी को ईजिली उठा पाओ। ऐसे ना हो कि मौत आ रही है, कंधे फटने को हो चले, उंगलियां खुल चल रही हैं, इतनी ग्रिप स्ट्रेंथ तो आप में हो। क्योंकि मुझे दुख होता है ऐसे चार्ट्स देखकर जब पता लगता है इंडिया की ग्रिप स्ट्रेंथ दुनिया की वन ऑफ द लोएस्ट है। अगर हमें इसे चेंज करना है तो क्या करना है? मेरे पापा को आप कुछ नहीं बोल सकते, वो एज कर चुके हैं। आप उनसे छोटी जनरेशन को कुछ नहीं बोल सकते। ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हम लोग अपनी स्ट्रेंथ ग्रिप की बढ़ाएं and at the same time अपने आने वाली जनरेशन की भी। तो आपका ये पहला कदम है कि आप अभी ऐसे टीनेज फेज से गुजर रहे हो कि आप लोग आगे का यूथ होगे, आप लोग अगले दादे बनोगे भारत के। तो आपको मेक श्योर करना है कि आप ये अपने समाज के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने देश के लिए इन घटिया रैंकिंग से ऊपर उठो। शर्मनाक बात होनी चाहिए हम लोगों के लिए कि हम लोग इतना बोलते हैं कि ये फार्मर्स का नेशन है, हार्ड वर्कर्स का नेशन है, बट इतनी कम ग्रिप स्ट्रेंथ। एंड ये सब क्यों है? ये इसीलिए क्योंकि हम लोग अपनी प्यूबर्टी पर फोकस नहीं करते। मैंने जो जो इस पार्ट्स में बताया है इसका सब उल्टा होता है। एवरेज में नब्बे परसेंट केसेस में इसका उल्टा होता है। इवन इस कमेंट में भी कोई मिलेगा कि भाई ये सब मत करो, पैसा कमाओ। लोग अपनी फिजिकल फिटनेस पर ध्यान ही नहीं देना चाहते हैं। तो मैं चाहता हूँ आप ऐसा ना करो, आप मेक श्योर करो कि आपकी ग्रिप स्ट्रेंथ अच्छी हो, आप में कम से कम एक मर्द जितना जोर तो हो। एंड इवन कोई लड़की भी देख रही है, मैं किसी को डिमीन नहीं करना चाह रहा, लड़कियों में भी इतना जोर तो होना चाहिए भाई कि वो दो हाथ से दो बाल्टियाँ पानी की भरी हुई उठा सकें। घर में जो सिलेंडर आता है वो अपने गेट से अपने अंदर किचन तक पहुँचा सकें। इसमें जेंडर की कोई बात ही नहीं है। एंड इसीलिए मैं आप सबको कह रहा हूँ कि अपनी फिजिकल फिटनेस और अपनी फिजिकल लुक्स का ध्यान रखो, क्योंकि ना ही आप लोग फ्यूचर हो, but at the same time आप एक फिक्स स्टेट में चले जाओगे जहाँ पर आप फंस गए तो there is a high chance आप मरने तक उसी टाइप की बॉडी को लेकर घूमने वाले हो। एंड do you know एक बहुत प्यारी इन्वेस्टमेंट है जो कि आप अपने ऊपर कर सकते हो, जहाँ पर मैंने सर से लेकर पैर के अंगूठे तक फुल लुक्स मैक्सिंग की गाइड लिखी है जिससे आप अपना ग्लो अप कर पाओ। साथ ही मैंने दिए ट्वेंटी फाइव प्लस वीडियो कोर्सेज जिसकी वजह से मैं यहाँ से यहाँ पहुँच पाया, मेरा कजिन अक्खी भी यहाँ से यहाँ पहुँच पाया। एंड बोनस में आपको एवरी वीक मिलेगी मेरे से बात करने की अपॉर्चुनिटी एक डिस्कॉर्ड की कोचिंग कॉल में, जहाँ पर आप डायरेक्ट अपना क्वेश्चन, टफेस्ट क्वेश्चन मेरे से पूछ सकते हो एंड मैं अपना बेस्ट करूँगा आपको आंसर देने के लिए। अगर आपको ये ऑफर अच्छा लगा तो इस कूपन कोड को यूज़ करें एंड पाएँ डायरेक्ट इलेवन परसेंट ऑफ सिर्फ नेक्स्ट फोर्टी एट आवर्स के लिए। Thank you for watching this video. I will see you next time. Till then as usual, everyone, जागते रहो। वाह।